आचार्य चानक्य की नीतियां आज भी उतनी ही प्रासंगिक हैं जितनी की पहले हुआ करती थी। इन बातों का बालन करके व्यक्ती अपने लक्ष को पूरा कर सकता है। आये जाने कौन सी हैं ये बातें। एक इमांदारी आचार्य चानक्य के अनुसार अपनी लक्ष को पूरा करना चाहते हैं तो एक मजबूत प्लानिंग का होना बहुत ही जरूरी है। उस चेत्र से जुड़ी जानकारी प्राप्त करें। अनुभवी लोगों से बात करें। उनकी सलाह लें। उस काम के बारे में रिसर्च करें। इमांदारी के साथ अपना काम पूरा करें। कोई भी जल्दबाजी या शौटकट न अपनाए। इससे आपको लक्ष प्राप्त करने में मुश्किल हो सकती है। दो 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 परिश्रम करें। आचार्य चानक्य के अनुसार महंत करने से कभी घबराए नहीं। इससे आप अपने लक्ष की और बढ़ पाते हैं। व्यक्ति को कभी भी महंत से घबराना नहीं चाहिए। महनती लोगों को सफलता जरूर मिलती है। कई बार ऐसा होगा कि आपको निराशा हाथ लगेगी। लेकिन इससे घबराना नहीं चाहिए। बलकि डट कर इन परेशानियों का सामना करते हुए आगे बढ़ना चाहिए। इससे आपको सफलता जरूर मिलेगी। तीन प्लानिंग आचारे चानक्य के अनुसार आपने जो भी प्लानिंग की है। उसे किसी मंत्र के समान गुप्त रखे। काम पूरा होने तक इसे किसी को ना बताए। आप अपनी प्लानिंग को जितना गुप्त रखेंगे उतनी आसानी से आपकारे में सफलता प्राप्त कर सकेंगे। प्लानिंग पूरा होने से पहले किसी को कुछ बताने पर लोग आपका पीट पीछे मजाक उठा सकते हैं शुत्र को पता चलने पर वो आपका फाइदा भी उठा सकते हैं और आपके रास्ते में परेशानिया पैदा कर सकते हैं